नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका अपने चैनल Rahul ahirwar official में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि रोजगार पंजीयन के लिए अप्लाई कैसे करते हैं। अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं तो आप खुद से भी रोजगार पंजीयन बना सकते हैं। तो कंप्लीट वीडियो देखना, आपको कहीं भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे रोजगार पंजीयन को बना सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। आप ये प्रोसेस फ़ोन में भी कर रहे हैं तो सेम प्रोसेस होने वाली है। ओपन करने के बाद आपको सर्च करना पड़ेगा mp rojgar panjiyan। मैं इस लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आपको फर्स्ट लिंक देखने को मिल रही होगी mp rojgar की, आप यहां पर देख सकते हैं। तो mp rojgar की जो फर्स्ट लिंक है आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा दोस्तों लॉग इन का एक ऑप्शन और पंजीयन नवीनीकरण अपडेट करेगा। आप यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे पंजीयन नवीनीकरण अपडेट करे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को आपको मिल रहा होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं साइन अप का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। नया अकाउंट बनाना है तो आपको साइन अप पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे जैसे ही साइन अप पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं first name, middle name, last name, mobile number, आप यहाँ पर ईमेल आईडी, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड। तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है। यहाँ पर किसकी डिटेल ये फिल करनी है, जिसका आप रोजगार पंजीयन कर रहे हैं तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर डालनी पड़ेगी। नाम डालना है, फिर लास्ट नेम डालना है, mobile number, Gmail ID, password डालना है, कंफर्म पासवर्ड डालना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं व्हाट्सएप का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर यस रखना है या फिर नो रखना है। अगर आपके पास व्हाट्सएप नंबर है तो आपको यहाँ पर यस रख लेना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर नो कर देना है। अगर आप व्हाट्सएप पे इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, अगर नहीं चाहते हैं तो नो कर सकते हैं। और फिर दोस्तों टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आपको रजिस्टर बटन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देते हैं, जो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर दिया होगा तो उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को डाल के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके आप दोस्तों जैसे ही कर देते हैं तो आपको थोड़ी सी यहाँ पर लोडिंग देखने को मिलेगी। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं सिटीजन रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली, तो आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही दोस्तों ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। अब आगे दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आपको फिर से रोजगार पंजीयन सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। तो आपको लॉगिन बटन ऊपर देखने को मिल रहा होगा, तो लॉगिन बटन पर आपको क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है लॉगिन, तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने जो पासवर्ड बनाया था उसके थ्रू आप लॉगिन करना चाहते हैं या फिर ओटीपी के थ्रू। मैं यहाँ पे ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। मोबाइल नंबर आपको ऊपर देखने को मिलेगा, कैप्चर डाल के आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं गेट ओटीपी पे मैंने क्लिक कर दिया। जो मोबाइल नंबर मैंने दिया था तो उस पर एक ओटीपी आ चुका है। जो ओटीपी आया है तो आपको यहाँ पर इंटर ओटीपी में वो ओटीपी डालना है। फिर आप यहाँ पर कैप्चर देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पर कैप्चर डाल के आप यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाई एंड लॉगिन। तो आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है, कैप्चर डालना है, वेरीफाई एंड लॉगिन पे आपको क्लिक कर लेना है। आप इसमें लॉगिन जैसे ही कर जाते हैं तो आप यहाँ पर ऊपर अपना नाम देख सकते हैं और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हैं, रोजगार कार्यालय में पंजीयन एवं नवीनीकरण। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन करें, तो आपको आवेदन करें वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही आवेदन करें वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है समग्र आईडी। तो आपको यहाँ पर जो मेंबर का आप यहाँ पर रोजगार पंजीयन कर रहे हैं तो उसकी आपको नौ अंकों की समग्र आईडी को आपको यहाँ पर डाल देना है। समग्र आईडी डालने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जानकारी देखे का एक आपको ऑप्शन देखने को आपको मिल रहा होगा। तो आपको यहाँ पे समग्र आईडी डालने के बाद जानकारी देखे पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही जानकारी देखे पे क्लिक करते हैं तो आपको एक ओटीपी आएगा, तो आपको ओके पे क्लिक करना है। आपने जो स्टार्टिंग में मोबाइल नंबर दिया था तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर उस पर एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सत्यापित करें, तो सत्यापित करें पे आपको क्लिक करना है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हो ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई, तो आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। वो ओके बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका डेटा मिल जाएगा, तो आपको एक बार और ओके बटन पर क्लिक करना है। आप दोस्तों जैसे ही ओके बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके समग्र आईडी के अनुसार यहाँ पर सारा डेटा आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर कुछ जानकारी आपको भरनी पड़ेगी, जैसे कि आवेदक आवेदिका का धर्म, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपको अपना यहाँ पे जो भी धर्म हो तो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं जैसे ही इस पर क्लिक करता हूँ, मैं हिंदू धर्म से आता हूँ तो मैं हिंदू सिलेक्ट करूँगा, या फिर आप अदर आते हैं तो अदर, या फिर जिस भी धर्म से आते हैं तो आप यहाँ पर वो सिलेक्ट कर लेना है। फिर आप यहाँ पर श्रेणी देख सकते हैं, आप जिस भी श्रेणी से आते हैं तो वो श्रेणी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, S C, S T, O B C या फिर you are. मैंने यहाँ पे दोस्तों धर्म और श्रेणी को सिलेक्ट कर लिया है। फिर एक और ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं पसंदीदा क्षेत्र, तो आपको पसंदीदा क्षेत्र पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, तो पसंदीदा क्षेत्र पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। आप दोस्तों जैसे ही पसंदीदा क्षेत्र पर क्लिक करते हैं तो सबसे नीचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, तो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपने यहाँ पे जो जानकारी दी है वो आपकी सेव हो जाएगी, आप इसको बदल भी सकते हैं। फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आप यहाँ पर क्षेत्र का प्रकार, अगर आप ग्रामीण हैं तो आप ग्रामीण सिलेक्ट करेंगे, गाँव से आते हैं तो ग्रामीण सिलेक्ट करेंगे, अगर आप शहर से आते हैं तो आप शहरी सिलेक्ट करेंगे। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं राज्य ऑटोमेटिकली सिलेक्ट रहेगा। फिर आपको जिला पे क्लिक करके आपका जो भी जिला लगता हो लिस्ट आ जाएगी आपके सामने, जो भी जिला लगता हो तो वो जिला सेलेक्ट कर लेना है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका जिला लगता हो तो वो आपको सिलेक्ट करना है। फिर रोजगार, रोजगार कार्यालय, रोजगार कार्यालय में जो ऑप्शन आता है तो फर्स्ट वाला ही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। फिर उसके बाद ब्लॉक देख सकते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्लॉक की पूरी लिस्ट आ जाएगी, तो आपका जो भी ब्लॉक लगता हो तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर इसी तरह से दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं पंचायत लिखा हुआ है, तो आपको पंचायत वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी आपकी ग्राम पंचायत लगती है तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। ग्राम पंचायत आप यहाँ पर देख सकते हैं। ग्राम पंचायत सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर बाजू में देख सकते हैं ग्राम, और यहाँ पे मैं ग्राम पंचायत पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ। ग्राम पंचायत सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर बाजू में देख सकते हैं ग्राम का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो आपको अपना जो भी गांव लगता हो तो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। गांव सिलेक्ट करने के बाद आपका जो भी पिन कोड हो तो वो आपको यहाँ पर पिन कोड आपको डाल देना है। आधार कार्ड के पीछे पिन कोड लिखा रहता है तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है। पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे पता, जो भी आपका पता लगता हो तो वो आपको यहाँ पर पता डालना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कॉलम में आपको अपना जो भी पता हो, गांव का नाम, फिर पोस्ट ऑफिस, फिर डिस्ट्रिक्ट वगैरह, फिर उसके बाद पिन कोड, आपको इसको इस तरीके से आपको अपना पता डाल देना है। पता डालने के बाद दोस्तों नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या आवेदक आवेदिका निःशक्त जन है, तो आपको हाँ है तो आपको हाँ पे सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो आपको नहीं पे सिलेक्ट करना है। क्या आवेदक आवेदिका पूर्व या वर्तमान में किसी संस्था में कार्यरत हैं, तो आपको अगर हैं तो आपको वहाँ पे सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो आपको यहाँ पे दोनों में नहीं नहीं सिलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों फिर आपको यहाँ पे सबसे नीचे एक चेक बॉक्स देखने को मिल रहा होगा, तो इस चेक बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पे टिक कर देते हैं फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव का ऑप्शन, सेव करें, तो आपको सेव करें पे क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जानकारी आपने दी होगी तो वो यहाँ पर सेव हो जाएगी, तो आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही ओके बटन पर क्लिक करते हैं फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर आना है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं शिक्षा संबंध जानकारी, तो आपको शिक्षा संबंध जानकारी पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे सेकंड देख सकते हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, तो आप यहाँ पर सबसे ऊपर देख सकते हैं योग्यता स्तर, आपको योग्यता स्तर लिखा हुआ है तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपने बारहवीं पास की है, दसवीं पास की है, ग्रेजुएट है, अंडर ग्रेजुएट है, तो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों मैं अंडर ग्रेजुएट हूँ तो मैं यहाँ पे वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, फिर आपको यहाँ पे एक योग्यता का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। योग्यता आप में आपने क्या किया है, बीएससी की है, बीए किया है, क्या किया है, तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसी तरह से दोस्तों आपको सिलेक्ट करने के बाद विषय समूह का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। जो भी आपका समूह हो, जैसे कि मैं बायो था मेरा, तो मैं यहाँ पे बायो सिलेक्ट करूँगा। बायो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं विषय का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, तो विषय पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करते हैं तो आपने किस चीज़ में बायो की है तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं विश्वविद्यालय एवं बोर्ड, आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, आप इसको यहाँ से सुधार भी सकते हैं। विश्वविद्यालय एंड बोर्ड पे क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करते हैं जिस भी कॉलेज से आपने की है तो वो कॉलेज आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद सारी कॉलेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, तो आपको यहाँ पे जिस भी कॉलेज से आपने किया है तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आप यहाँ पे उत्तीर्ण वर्ष देख सकते हैं, जिस भी वर्ष में आप उत्तीर्ण हुए हैं तो वो आपको यहाँ पर वर्ष सेलेक्ट कर लेना है। वर्ष आप जैसे ही दोस्तों सेलेक्ट कर लेते हैं फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं डिवीज़न का ऑप्शन, तो आपको डिवीज़न वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी आपका डिवीज़न हो तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। पास हो, फेल हो या फिर ग्रेड, जो भी हो तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है दोस्तों अतिरिक्त योग्यता जोड़ें, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं, जो जानकारी आपने ऊपर फिल की है तो वो आपकी यहाँ पर शिक्षा संबंधित जानकारी सफलतापूर्वक सेव कर ली जाएगी। आप यहाँ पर नीचे भी देख सकते हैं। और फिर उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं फाइल सेव करें, और आप यहाँ पर देख सकते हैं वापस जाएँ तो फाइल सेव करें वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जो जानकारी आपने दी है तो वो सेव कर ली जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं फाइल सेव करें का ऑप्शन है। फिर उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। क्या आप अंतिम सेव करना चाह रहे हैं, तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है। आपको पहले जानकारी देख ली देख लेनी है सारी, उसके बाद आपको हाँ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही दोस्तों हाँ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो आपको थोड़ी सी लोडिंग देखने को मिलेगी। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका पंजीकरण नंबर सफलतापूर्वक दर्ज हो चुका है, तो आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ओके बटन पर क्लिक किया तो मेरा रोजगार पंजीयन यहाँ पे आपको अपना देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं। आप दोस्तों कुछ इस तरीके से mp Rojgar Panjiyan के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों घर बैठे आप खुद भी इसको बना सकते हैं। और सबसे ऊपर अगर आपको इसको डाउनलोड करना है अपने फ़ोन के अंदर तो आप यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं प्रिंट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, तो प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसको प्रिंट निकाल सकते हैं या फिर प्रिंट के ऑप्शन पे ही क्लिक करके आप इसको अपने फ़ोन में सेव कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब, ताकि मेरे ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं दोस्तों एक अगली वीडियो में।